अस्सलाम इस शो को सुनने और देखने वालों को खुशामदीद। ये एक नई काविश है और इसकी ये पहली नशिस्त है। हमारे साथ आज एक और मेहमान भी मौजूद हैं, उनका तारुफ़ करवाता चलूँ। ये कालम निगार, मुसन्निफ़ और साथ ही साथ सोशल मीडिया एक्टिविस्ट भी हैं। इनका नाम है तमने मियाँ जी। अस्सलाम वालेकुम।
ज़रा ठहरिए मियाँ, आपने बोला कि हम सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं। अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह झूठ बोलने से बचाए। हमारे पास तो ये दिखाता हूँ आपको, ये बटनों वाला मोबाइल है सर। बस
अरे नहीं नहीं, मेरा ये मतलब हरगिज़ नहीं था।
अब आप रुकिए ना, तो हम कभी कोई सोशल मीडिया पे मतलब कि Facebook पे ना तो हम कोई चीज़ अपलोड करते हैं और ना ही कभी हमने Instagram के वाहियात फ़िल्टर लगा के कभी स्टोरी अपलोड की। कैसे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, बताइए ज़रा, जवाब दीजिए।
नहीं मियाँ ज़रा रुकिए, मैं पहले आपका तारुफ़ करवा लूँ फिर आप बोल लीजिएगा।
क्या बोला तुमने? तारुफ? तारुफ ही बोला ना तुमने?
जी हाँ, यही अल्फाज मेरे मुंह से निकले हैं। अगर आपको अच्छा नहीं लगा, अगर आपकी शान में गुस्ताखी हुई है तो मैं माफ़ी का तलबगार हूँ सर।
नहीं साहेब, तारुफ उन लोगों का होता है जिनको कोई दुनिया ना जानती हो। हमें तो सारी दुनिया जानती है, हम मशहूर मशहूर तरीन कालम निगार हैं सर।
अरे ज़रा खामोश रहिए तमने मियाँ, हमें आपका पहले तारुफ़ तो करवा लेने दीजिए, फिर जितना मर्ज़ी बोलना हो बोल लीजिएगा। हमें इस चीज़ से गर्ज नहीं है कि आपको दुनिया जानती है नहीं जानती, हमें तो तारुफ़ करवाने दीजिए ना।
आपने हमें खामोश रहने के लिए बोला ना, तो क्या आपको ये बात मालूम नहीं है कि सहाफ़ी और कलम निगार आज़ाद होता है, उसको कोई भी खामोश रहने के लिए नहीं कह सकता?
तो क्या आपकी नज़र में ये मीडिया वाले और जितने भी ये लोग बैठे हैं कि ये सब आज़ाद नहीं है?
कैसे आज़ाद है ये मीडिया और सहाफ़ी, बताओ ज़रा। इस शो से पहले जो मैंने देखा ना, इस जगह पर बैठ के जो मेरी गुनाहगार आंखों ने देखा, क्या बताऊँ आवाम को मैं।
क्या देख बैठे हैं आप यहाँ स्टूडियो में? यहाँ तो ऐसा वैसा कुछ नहीं हुआ।
मेरी ज़ुबान बंद ही रहने दो तो बेहतर है मियाँ।
नहीं नहीं, टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, आप खुल के बताएं जो आपने बताना है, सब सच बताएं।
तो मियाँ, जब इस शो से पहले तुम्हें शो के प्रोड्यूसर ने स्क्रिप्ट पकड़ाया था,
जी हाँ, तो फिर
उस प्रोड्यूसर ने भी तो यही कहा था ना कि जो सिर्फ स्क्रिप्ट ने लिखा है वही पढ़ना। तो कैसी आज़ादी? क्या तुम आज़ाद हो? क्या ये मीडिया आज़ाद है? बताओ, जवाब दो।
चलें ये बातें छोड़ें,
तुम कुछ नहीं बोल सकते भैया साहिब, आप कुछ नहीं बोल सकते, क्योंकि आपको मालूम है अगर आपने फजूल बात की तो एडिटर काट देगा, और आप कहते हैं कि आज़ाद हैं।
आप बताएं आजकल के शब रोज़ कैसे गुजर रहे हैं
कुछ नहीं, सुबह उठते हैं, अखबार वाले कॉलम हमारा छाप देते हैं और सबसे पहले अपना कॉलम खुद पढ़ते हैं और उसमें से गलतियां निकालते हैं और उस पर तनकीद करते हैं।
काम में, लेकिन तनकीद क्यों और उसी में से गलतियां क्यों निकालते हैं आप?
मियाँ, आपने सुना नहीं है कि क्या इंसान अपनी गलतियों से सीखता है, इसीलिए मैं अपनी गलतियां खुद निकालता हूं और उसी से सीखता हूं।
तो बहुत अच्छी बात है।
हाँ जी,
तो ये बताइए कि आपको मुआवजा कितना मिलता है?
ये तो ना ही पूछो, मेरे मुआवजे में आजकल सिर्फ एक रोटी और एक दाल की प्लेट आती है बस। तुम बताओ कि गरीब कहाँ जाए, महंगाई ने कमर तोड़ के रख दी है।
सिर्फ इतना सा मुआवजा? ओह अच्छा, ये बताएं कि आपकी क्या शादी वगैरह हुई है या आपके बच्चे वगैरह हैं?
हाँ जी, शादी हो रखी है हमारी और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे बच्चे हैं। कभी फ़ख्र नहीं किया इस चीज़ पर।
बहुत सारे बच्चे हैं, इसका क्या मतलब है?
ये एक बात तो बताओ, तुम मीडिया से हट के मेरे बच्चों और शादीशुदा ज़िंदगी में क्यों आ गए?
नहीं, मैं वैसे ही पूछ रहा था कि इसलिए कि आपका गुजारा वगैरह भी हो जाता है या नहीं।
तो सुनो साहिब, अब गुजारा नहीं होता और गुजारा बिल्कुल नहीं होता भाई।
ये आजकल के सहाफ़ियों और कॉलम निगारों का हिसाब है, तो आम बंदा तो महंगाई के बोझ तले दफन हो गया होगा। हमारी हुकूमत से यही अपील है कि अवाम पर रहम करें और महंगाई से रिलीफ दें। आपको मिलूँगा मैं इसी तरह की नई किस्त में। अगर आप लोगों को ये किस्त अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, और मज़ीद देखने अगर इस तरह की वीडियोस या फिर किस्त तो मुझे कमेंट करें। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज़।